प्यारे विद्यार्थियों, साथियों, आज हम बात करेंगे भारतीय राजनीति के अध्ययन का मानवशास्त्रीय दृष्टिकोण। क्या भारतीय राजनीति, भारतीय संविधान, भारतीय राजनीतिक व्यवस्था, भारतीय शासन या भारतीय सरकार के अध्ययन का मानवशास्त्रीय दृष्टिकोण मीन्स भारत की राजनीति को समझने का जो छठा दृष्टिकोण है वह है मानवशास्त्रीय दृष्टिकोण। मैंने 5 दृष्टिकोण आपको समझा दिए हैं, आज छठा दृष्टिकोण चल रहा है, यह बात आपको ध्यान में रखनी है। मैंने आपको प्रारंभ में ही कहा था कि प्राणों से प्यारे विद्यार्थियों, भारतीय राजनीति को यदि ठीक से समझना है, भारतीय संविधान को यदि ठीक से समझना है, भारत की राजनीतिक व्यवस्था को, इंडियन पॉलिटिकल सिस्टम को, भारत की सरकार को यदि ठीक से समझना है तो भाई वास्तविक रूप में इन 9 के 9 दृष्टिकोणों को समझना अति आवश्यक है। इसलिए मैं आपको 9 के 9 दृष्टिकोण समझाऊंगा। आज छठा दृष्टिकोण की चर्चा करेंगे हम। कौन सा दृष्टिकोण है? भारतीय राजनीति के अध्ययन का मानवशास्त्रीय दृष्टिकोण। डियर स्टूडेंट्स नोट कीजिएगा। तो प्राणों से प्यारे विद्यार्थी, प्रतिदिन जो मैं एक लेक्चर मेरे यूट्यूब चैनल पर अपलोड करता हूं उसकी जानकारी सूचना आपको प्राप्त हो सके, इसके लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कीजिएगा। आशा करता हूं आपने सब्सक्राइब कर दिया होगा। Thank you very much, thank you very much. Yes, अब यहाँ मूल बात आती है कि भारतीय राजनीति अध्ययन का मानवशास्त्रीय दृष्टिकोण। तो सबसे पहले देखो, वैसे मैं प्रत्येक लेक्चर में ये बात समझा रहा हूं, पर जरूरी भी है समझना क्या कि सबसे पहले तो ये बात स्पष्ट होनी चाहिए कि भाई दृष्टिकोण ही क्या होता है। What do you means by approach, दृष्टिकोण से आप क्या समझते हैं। तो इसको समझने के लिए मैंने यहाँ डायग्राम बनाया है। क्या, जैसे सबसे पहले तो ये समझेंगे, क्या समझेंगे कि वास्तव में दृष्टिकोण, उपागम, परिप्रेक्ष्य, दृष्टि बिंदु और पद्धति, इन सबका पर्यायवाची रूप में प्रयोग किया जाता है। इसको आप मानवशास्त्रीय उपागम भी कह सकते हैं, इसको मानवशास्त्रीय पद्धति भी कह सकते हैं, इसको मानवशास्त्रीय परिप्रेक्ष्य भी कहा जा सकता है। हाँ, यदि राजनीतिक सिद्धांत का हम गंभीरता से अध्ययन करेंगे तो वहां पर इन सभी में सूक्ष्म अंतर पाया जाता है। लेकिन भारतीय राजनीति को समझने के लिए जब इन विभिन्न दृष्टिकोणों का प्रयोग किया गया तो यहाँ पर वास्तविक रूप में इन सभी का पर्यायवाची रूप में प्रयोग किया जाता है। दृष्टिकोण, उपागम, परिप्रेक्ष्य, दृष्टि बिंदु और पद्धति, पर्यायवाची रूप में इनका प्रयोग किया जाता है। यह बात आपको ध्यान में रखनी है।
अब दृष्टिकोण होता क्या है? तो दृष्टिकोण का सीधा सा भावार्थ ये होता है कि देखने का नजरिया। अब देखने का नजरिया क्या है, किसको देखने का नजरिया? भारतीय राजनीति को। मतलब वास्तविक रूप में किसी भी विषय वस्तु भारतीय राजनीति होगी, किसी भी विषय वस्तु या समस्या को समझने के लिए जो आधार सामग्री अपनाई जाती है वह आधार सामग्री ही दृष्टिकोण कहलाता है। तो यहाँ पर भारतीय राजनीति को समझना, भारतीय राजनीति का अध्ययन करना एक विषय वस्तु है, एक समस्या है। और भारतीय राजनीति अर्थात इस विषय वस्तु को, भारतीय राजनीति को समझना एक विषय वस्तु है, एक समस्या है। तो इसके लिए जो आधार सामग्री ली गई है वह आधार सामग्री मानव शास्त्रीय ली गई है। अर्थात यहाँ पर वास्तविक रूप में भारत की राजनीति को समझने के लिए कानूनी, औपचारिक, संस्थागत अध्ययन, जैसा मैंने यहाँ नोट भी किया है, संस्थागत अध्ययन के वर्णन की अपेक्षा वास्तविक रूप में राजनीतिक व्यवहार के विश्लेषण के ऊपर अधिक बल दिया जाता है। फिर से कह रहा हूं, मानव शास्त्रीय दृष्टिकोण के अंतर्गत कानूनी, औपचारिक, संस्थागत अध्ययन की अपेक्षा व्यक्ति के राजनीतिक व्यवहार के विश्लेषण पर बल दिया जाता है। और यह तभी संभव होता है जबकि वास्तविक रूप में अध्ययनकर्ता जहां जिस भी संस्था का, चाहे ग्रामीण राजनीति, स्थानीय संस्थाएं या पंचायती संस्थाओं का अध्ययन करना हो, तो अध्ययनकर्ता को उनके रीति रिवाज वेशभूषा में घुलना मिलना होगा। उनके रीति रिवाज वेशभूषा, जैसा कि मैंने यहाँ नोट भी किया है, उनके रीति रिवाज वेशभूषा, इसी के साथ उनकी संस्कृति को वो अपना लेता है। अपनाने के बाद में उसमें घुल मिल जाता है और घुल मिलने के बाद में वह वास्तविक रूप में जो अनुभव उसको प्राप्त होते हैं, अपने अनुभवों को वह लिपिबद्ध कर लेता है, मतलब लिख लेता है। और उसके बाद में वास्तविक रूप में इस नज़रिए के आधार पर, इस दृष्टिकोण के आधार पर राजनीति के बारे में सिद्धांत का निर्माण किया जाता है। तो देखेंगे, यहाँ मैंने नोट किया है, दृष्टिकोण किसे कहा जाता है? दृष्टिकोण समस्याओं या प्रश्नों के चुनाव में। समस्या होगी भारतीय राजनीति को समझना या भारतीय राजनीति का अध्ययन। समस्याओं या प्रश्नों के चुनाव में प्रयुक्त कसौटियों और अनुसंधान के लिए ली गई आधार सामग्री आती है। मतलब दृष्टिकोण का सीधा सा भावार्थ ये होता है कि किसी भी विषय वस्तु, किसी भी समस्या को समझने के लिए जो आधार सामग्री अपनाई जाती है, जो नजरिया अपनाया जाता है, वह आधार सामग्री या नजरिया ही वास्तविक रूप में दृष्टिकोण कहलाता है। तो यहाँ पर भारतीय राजनीति को समझने के लिए जो आधार सामग्री ली गई है वह आधार सामग्री मानव शास्त्रीय, या यहाँ पर भारतीय राजनीति को समझने का जो नजरिया है वह मानव शास्त्रीय नजरिया है और नजरिए को ही दृष्टिकोण की संज्ञा दी जाती है। अब वास्तविक रूप में दृष्टिकोण का जो अगला चरण होता है वो सिद्धांत होता है। मतलब जब आधार सामग्री तय कर ली जाती है तो आधार सामग्री के आधार पर वास्तविक रूप में जिस समस्या का अध्ययन किया जाता है उस समस्या के बारे में सिद्धांत का निर्माण किया जाता है। और फिर जब सिद्धांत का निर्माण हो जाता है, जैसे मैंने लिखा भी है अगला चरण सिद्धांत, और जब सिद्धांत का निर्माण हो जाता है, सामान्य सिद्धांत का निर्माण हो जाता है, तो फिर सिद्धांत के आधार पर वास्तविक रूप में राजनीति के बारे में भविष्यवाणी की जा सकती है। जैसे मैंने यहाँ नोट भी किया है, भवि मतलब भविष्यवाणी की जा सकती है। और राजनीति विज्ञान का अंतिम लक्ष्य यही होता है कि राजनीति में ऐसे सिद्धांत बनाए जाएं जिनसे कि राजनीति के बारे में भविष्यवाणी की जा सके। यस, ये दृष्टिकोण का सामान्य सा भावार्थ हो गया है। अब हमें तो मूल बात ये समझनी है कि भारत की राजनीति का अध्ययन मानव शास्त्रीय दृष्टिकोण से कैसे किया जाता है। देखिएगा, मैंने यहाँ लिखा है मानव शास्त्रीय दृष्टिकोण। यस, अब मानव शास्त्रीय दृष्टिकोण में होता क्या है? वैसे मैंने आपको भारतीय राजनीति के अध्ययन का जो प्रथम दृष्टिकोण बतलाया था, ध्यान हो तो कौन सा दृष्टिकोण बतलाया था? कानूनी दृष्टिकोण बतलाया था, है, जिसको कि औपचारिक दृष्टिकोण भी कहा जाता है। और मैंने संस्थागत दृष्टिकोण भी आपको समझाया। तो यहाँ पर क्या नोट करेंगे आप कि वास्तविक रूप में मानव शास्त्रीय दृष्टिकोण नोट कीजिएगा मेरे बेटे, मानव शास्त्रीय दृष्टिकोण नोट करें। मानव शास्त्रीय दृष्टिकोण कानूनी औपचारिक संस्थानात्मक वर्णन की अपेक्षा राजनीतिक व्यवहार, पॉलिटिकल बिहेवियर, राजनीतिक व्यवहार के विश्लेषण से अधिक संबंधित रहा है। कितनी महत्वपूर्ण बात, इसमें सब बातें समाहित हो जाती है। कैसा भी प्रश्न पूछा जाए आपका आंसर गलत हो ही नहीं सकता। क्या मानव शास्त्रीय अध्ययन अर्थात वास्तविक रूप में मानव शास्त्रीय दृष्टिकोण के अंतर्गत जब, या आप यूं कह सकते हैं कि मानव शास्त्रीय दृष्टिकोण से या मानव शास्त्रीय दृष्टिकोण के आधार पर या मानव शास्त्रीय उपागम के आधार पर जब भारत की राजनीति का अध्ययन किया जाता है तो उसमें कानूनी औपचारिक संस्थानात्मक वर्णन की अपेक्षा राजनीतिक व्यवहार के विश्लेषण से अधिक संबंधित रहा है। मतलब इसमें वास्तविक रूप में कानूनी औपचारिक संस्थानात्मक अध्ययन की अपेक्षा व्यक्ति के राजनीतिक व्यवहार के विश्लेषण के ऊपर अधिक बल दिया जाता है। कैसे? जैसे मान लीजिएगा जब किसी भी राजनीतिक संस्था का अध्ययन किया जाता है, जैसे व्यवस्थापिका, कार्यपालिका, न्यायपालिका, तो वास्तव में जब हम भारतीय संविधान के अनुच्छेद 53 को देखते हैं, 53 जिसमें लिखा गया है कि संघ की कार्यपालिका शक्ति राष्ट्रपति में निहित होगी, तो जब कानूनी अध्ययन करेंगे तो कानूनी अध्ययन में तो ये बात स्पष्ट आएगी कि भी कार्यपालिका शक्ति का प्रयोग राष्ट्रपति करते हैं। लेकिन वास्तविक रूप में जब हम कानूनी अध्ययन के स्थान पर राजनीतिक व्यवहार के ऊपर बल देंगे तो फिर राजनीतिक व्यवहार तो यहाँ ये होगा, क्या होगा कि राष्ट्रपति केवल औपचारिक या नाम मात्र का प्रधान है, वास्तविक रूप में कार्यपालिका शक्ति का प्रयोग मंत्रिमंडल सहित प्रधानमंत्री के द्वारा किया जाता है, है ना। ऐसा अध्ययन जो किया जाता है उसी को आप कहेंगे राजनीतिक व्यवहार के विश्लेषण से अधिक संबंधित। अर्थात मानव शास्त्रीय दृष्टिकोण कानूनी औपचारिक संस्थानात्मक वर्णन की अपेक्षा राजनीतिक व्यवहार के विश्लेषण से अधिक संबंधित रहा है। ये बात आप नोट कीजिएगा, इसमें सब बातें आ जाएंगी। आप यदि यहाँ तक भी नहीं समझे हैं तो आगे हम एक एक बात का खुलासा कर रहे हैं, नोट करें। यह है दृष्टिकोण, मतलब मानवशास्त्रीय दृष्टिकोण। मानवशास्त्रीय दृष्टिकोण से हम भारत की राजनीति को समझने का प्रयास कर रहे हैं, भारत के संविधान को समझने का प्रयास कर रहे हैं, भारत की राजनीतिक व्यवस्था को समझने का प्रयास कर रहे हैं, भारत की सरकार या शासन को समझने का प्रयास कर रहे हैं। तो कैसे देखें, यह दृष्टिकोण मतलब मानवशास्त्रीय दृष्टिकोण फील्ड वर्क और अवलोकन पर बल देता है। मतलब जो मानवशास्त्रीय दृष्टिकोण होता है, यदि वह भारतीय राजनीति को समझना चाहता है या मानवशास्त्रीय उपागम के आधार पर, दृष्टिकोण के आधार पर भारत की राजनीति को, भारत के संविधान को, भारत की राजनीतिक व्यवस्था को, भारत की सरकार को, भारत की राजनीतिक संस्थाओं को, व्यवस्थापिका, कार्यपालिका, न्यायपालिका को समझने का प्रयास किया जाता है, तो उसमें फील्ड वर्क के ऊपर बल दिया जाता है। मतलब वास्तविक रूप में क्षेत्रीय कार्य के ऊपर यहाँ पर बल दिया जाता है, फील्ड वर्क और अवलोकन पर बल देता है। अर्थात यहाँ वास्तविक रूप में जो राजनीतिक संस्थाएं होती हैं, उन राजनीतिक संस्थाओं की क्या क्रिया है, क्या प्रक्रिया है, क्या गतिविधियां हैं, उनके ऊपर बल दिया जाता है। नंबर 2, अध्ययनकर्ता, मतलब मानव शास्त्रीय दृष्टिकोण के आधार पर जो अध्ययनकर्ता भारतीय राजनीतिक अध्ययन कर रहा है, वह अध्ययनकर्ता, अध्ययन करने वाला जिस सामाजिक और राजनीतिक इकाई का अध्ययन करता है, मतलब वास्तविक रूप में जो अध्ययन करता है, वास्तव में जो अध्ययन करता भारत की राजनीति का, भारतीय संविधान का, भारत की राजनीतिक व्यवस्था का, भारतीय सरकार का मानव शास्त्रीय दृष्टिकोण से यदि अध्ययन करता है, तो जो अध्ययन करने वाला होता है वो अध्ययनकर्ता कहलाता है। तो अध्ययनकर्ता जिस सामाजिक और राजनीतिक इकाई का अध्ययन करता है उसमें घुल मिल जाता है। मतलब जिस भी सामाजिक और राजनीतिक इकाई का वो अध्ययन करना चाहता है उसमें सबसे पहले वो घुल मिल जाएगा। कैसे घुले मिलेगा वो? वो उनकी संस्कृति, कल्चर, उनकी संस्कृति, रीति रिवाज, वेशभूषा अपना लेता है और बाद में अपने अनुभवों को लिपिबद्ध करता है। मतलब मानवशास्त्रीय दृष्टिकोण के आधार पर ये भारतीय राजनीति को समझना है तो इसके अंतर्गत जो अध्ययन करता होता है वह वास्तविक रूप में जिस भी सामाजिक और राजनीतिक इकाई का अध्ययन करना चाहता है, मान लीजिएगा राजनीतिक इकाई की बात आती है, राजनीतिक संस्था की बात आती है, तो व्यवस्थापिका, कार्यपालिका, न्यायपालिका, इनका अध्ययन करेगा तो वास्तविक रूप में इकाई का जब वो अध्ययन करता है तो क्या करेगा, वो उनमें घुल मिल जाएगा, उनकी संस्कृति, रीति रिवाज, वेशभूषा अपना लेगा और बाद में अपने अनुभवों को वो लिपिबद्ध करेगा, नोट करेगा, लिखेगा कि वास्तविक रूप में वहां पर किस किस रूप में राजनीतिक क्रियाकलाप होते हैं, किस रूप में राजनीतिक क्रियाएं होती हैं, किस रूप में पॉलिटिकल डिसीजन, राजनीतिक निर्णय लिए जाते हैं, इन सब बातों के बारे में वह अपने अनुभव लिख लेगा। यस। अगली बात तीसरी, इस दृष्टिकोण के मतलब मानवशास्त्रीय दृष्टिकोण के, इस दृष्टिकोण के समर्थक राजनीतिक संस्थाओं, राजनीतिक संस्थाओं का मतलब जानते हैं, राजनीतिक संस्थाएं जैसे व्यवस्थापिका, कार्यपालिका, न्यायपालिका, सरकार की तीन अंग ही ले लो आप, ज्यादा नहीं तो। राजनीतिक संस्थाओं मतलब व्यवस्थापिका, कार्यपालिका और न्यायपालिका, राजनीतिक संस्थाओं और प्रक्रियाओं का अध्ययन सामाजिक सांस्कृतिक परिप्रेक्ष्य में करने का प्रयत्न करते हैं। बेटा ध्यान देंगे, बहुत महत्वपूर्ण बात है। मतलब वास्तविक रूप में इस दृष्टिकोण के समर्थक, कौन से दृष्टिकोण के, मानव शास्त्रीय दृष्टिकोण के समर्थक, जैसा कि समर्थक यहां पर होंगे F G Bailey, A H Somji, S C Dubey और योगेश अटल। ये मानव शास्त्रीय दृष्टिकोण के प्रमुख जो समर्थक विद्वान है वो हो गए। तो मैंने यहाँ चार विद्वानों के नाम भी नोट कर दिए और इनकी जो महत्वपूर्ण पुस्तक है उनका भी नाम नोट कर दिया। कहीं आपको लगे कि सर ने यहाँ ये तो बता दिया है कि इस दृष्टिकोण के समर्थक, तो समर्थक कौन है, आपके सामने मैंने नाम नोट कर रखे हैं। इस दृष्टिकोण के समर्थक राजनीतिक संस्थाओं और प्रक्रियाओं का अध्ययन सामाजिक सांस्कृतिक परिप्रेक्ष्य में करने का प्रयत्न करते हैं। मतलब वास्तव में राजनीतिक संस्थाएं सामाजिक और सांस्कृतिक परिवेश से किसी न किसी रूप में प्रभावित होती हैं, इसलिए राजनीतिक संस्थाओं और उन राजनीतिक संस्थाओं की जो प्रक्रियाएं हैं, जो गतिविधियां हैं, जो क्रियाएं हैं, जैसे व्यवस्थापिका, कार्यपालिका और न्यायपालिका की क्या गतिविधियां हैं, क्या प्रक्रियाएं हैं, क्या कार्यकलाप हैं, उनके द्वारा क्या कार्य किए जाते हैं, तो उनका जो अध्ययन किया जाता है वह सामाजिक सांस्कृतिक परिप्रेक्ष्य में करने का प्रयत्न करते हैं। मतलब मानव शास्त्रीय दृष्टिकोण से यदि भारत की राजनीति को समझना है तो फिर राजनीतिक संस्थाओं और प्रक्रियाओं को आपको सामाजिक सांस्कृतिक परिप्रेक्ष्य में समझने का प्रयत्न करना पड़ेगा, अध्ययन करने का प्रयत्न करना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि सामाजिक और सांस्कृतिक परिवेश से राजनीतिक संस्थाएं प्रभावित तो होती हैं। आप मुझे बताइएगा, क्या भारत की राजनीति जाति, भाषा, धर्म, संस्कृति से प्रभावित नहीं होती है? होती है। तो इन तत्वों को भी किसी न किसी रूप में ध्यान रखना ही होगा। तो पूरी बात नोट करेंगे। इस दृष्टिकोण के समर्थक राजनीतिक संस्थाओं, राज मतलब राजनीतिक, राजनीतिक संस्थाओं, राजनीतिक संस्था मतलब व्यवस्थापिका, कार्यपालिका, न्यायपालिका, राजनीतिक संस्थाओं और प्रक्रियाओं का अध्ययन सामाजिक सांस्कृतिक परिप्रेक्ष्य में करने का प्रयत्न करते हैं। नेक्स्ट बात, मानव शास्त्रीय दृष्टिकोण विशेषकर ग्रामीण राजनीति, स्थानीय संस्थाओं एवं पंचायती संस्थाओं के अध्ययन प्राय मानव शास्त्रियों ने ही किए हैं। मतलब देखो, भारत की राजनीति को समझने की जब बात आती है तो वास्तविक रूप में ग्रामीण राजनीति, स्थानीय संस्थाओं एवं पंचायती संस्थाओं के अध्ययन प्राय मानव शास्त्रियों ने ही किए। मतलब भारत में पंचायती राज संस्थाओं, स्थानीय संस्थाओं और ग्रामीण राजनीति को समझने का जो प्रयास किया है, इनका जो विशेष अध्ययन किया है, विशेषकर भारत में मानव शास्त्रियों ने ही किया है। अब इससे संबंधित जो अध्ययन है वो इस प्रकार है, या इससे संबंधित जो अध्ययन करने वाले विद्वान हैं उनके मैंने नाम नोट किए हैं और उनकी एक एक किताब का नाम भी लिखा है। कंपटीशन में अक्सर ये बात पूछी जाती है। पहला विद्वान है मानव शास्त्रीय दृष्टिकोण का जो समर्थक पहला विद्वान है वह है F.G. Bailey. F.G. Bailey, इनकी पुस्तक का नाम है politics and social change in Orissa, 1959 में लिखी गई है ये किताब। यस, नोट करें बेटा। दूसरा जो मानव शास्त्रीय दृष्टिकोण का समर्थक विद्वान है वह है A.H. Somji. A.H. Somji, note करें। पुस्तक का नाम है voting behaviour in Indian village Baroda, 1959 में, गुजरात में है बड़ौदा। ठीक है बेटा। तीसरा है SC Dubey, इनकी पुस्तक का नाम है इंडियन विलेज, क्या, भारतीय ग्राम, 1955 में ये पुस्तक लिखी गई है। अर्थात यहाँ वास्तविक रूप में ग्रामीण राजनीति को समझने का प्रयास किया गया है मानवशास्त्रीय दृष्टिकोण के आधार पर। और चौथा मानवशास्त्रीय दृष्टिकोण से संबंधित जो विद्वान है वो है योगेश अटल। क्या? योगेश अटल। इनकी पुस्तक का नाम है local communities and national politics, 1971 में इन्होंने ये पुस्तक लिखी है। इन चारों विद्वानों ने जो ये किताबें लिखी हैं इनमें भारतीय राजनीति और भारतीय राजनीति में विशेषकर ग्रामीण राजनीति, स्थानीय संस्थाओं एवं पंचायती संस्थाओं का जो अध्ययन किया है वह मानवशास्त्रीय दृष्टिकोण के आधार पर ही किया है। मतलब सबसे पहले ये ग्रामीण राजनीति या स्थानीय संस्थाओं या पंचायती संस्थाओं का जब अध्ययन करते हैं तो उनकी संस्कृति के अंतर्गत उनके रीति रिवाज में, उनकी वेशभूषा में ये घुल मिल जाते हैं और उसके बाद में ये अपने जो अनुभव वहाँ प्राप्त करते हैं उन अनुभवों को लिपिबद्ध करते हैं और अनुभवों को लिपिबद्ध करने के बाद में उसके आधार पर सिद्धांतों का निर्माण किया जाता है। ठीक है बेटा, जैसे मैंने बताया ना कि दृष्टिकोण का अगला चरण सिद्धांत होता है और जब सामान्य सिद्धांत का निर्माण हो जाता है तो उसके आधार पर राजनीति के बारे में भविष्यवाणी की जा सकती है। यस, आप देखो बेटा, मैंने यहाँ पर एक डायग्राम दूसरा और बनाया है, चित्र नंबर चित्र नंबर 2, 1 तो यहाँ पर हो गया और 2 यहाँ पर हो गया, 1 2 और ये 3 हो गया, डायग्राम नंबर 3। ठीक है, अब यदि मान लीजिएगा आप ये सब बातें नहीं समझ रहे तो इसके आधार पर समझ लेंगे। क्या मैंने लिखा है, मानव शास्त्रीय अध्ययन, मतलब भारतीय राजनीति को समझने के लिए वास्तविक रूप में जब मानव शास्त्रीय दृष्टिकोण के आधार पर अध्ययन किया जाता है तो कैसे अध्ययन किया जाता है। आप नोट करेंगे मानव शास्त्रीय दृष्टिकोण के आधार पर अध्ययन, मैंने शॉर्ट में लिखा है, आप पूरा लिखेंगे मानव शास्त्रीय दृष्टिकोण के आधार पर अध्ययन। किसका अध्ययन? भारतीय राजनीति का। और भारतीय राजनीति में भी किसका? ग्रामीण राजनीति, स्थानीय संस्थाओं, पंचायती संस्थाओं का विशेष अध्ययन करते हैं मानव शास्त्री। ठीक है, अब मानव शास्त्रीय दृष्टिकोण से भारतीय राजनीति का अध्ययन कैसे किया जाएगा? जो अध्ययन करता होता है, अध्ययन करने वाला होता है, वो वास्तविक रूप में ग्रामीण राजनीति, स्थानीय संस्थाओं, पंचायती संस्थाओं का जब अध्ययन करेगा तो वो उनकी संस्कृति, मतलब अध्ययन करता है उनकी संस्कृति, रीति रिवाज और वेशभूषा अपना लेता है और उनमें वह घुल मिल जाता है। और घुल मिलने के बाद में उसको जो अनुभव प्राप्त होते हैं उन अनुभवों को लिपिबद्ध कर लेता है और जो अनुभवों को लिपिबद्ध किया जाता है वही उसके सिद्धांत बन जाते हैं और उन सिद्धांतों के आधार पर राजनीति के बारे में भविष्यवाणी की जाती है। तो मैंने यह नोट किया है, जो अध्ययन करता होता है, मतलब मानव शास्त्रीय दृष्टिकोण के आधार पर जब भारतीय राजनीति का अध्ययन किया जाता है तो जो अध्ययन करता होता है, मतलब अध्ययन करने वाला अध्ययन करता होता है, वह वास्तविक रूप में जिस भी इकाई का अध्ययन कर रहा है, ग्रामीण राजनीति, स्थानीय संस्थाओं, पंचायती संस्थाओं का, तो उनकी संस्कृति, रीति रिवाज और वेशभूषा को अपना लेता है और वह उनमें ठीक प्रकार से घुल मिल जाता है। और घुल मिलने के बाद में उनकी सच्चाई का पता लगाता है। सच्चाई का पता लगाने के बाद में वो जो भी अनुभव प्राप्त करता है उन अनुभवों को लिपिबद्ध कर लेता है। लिपिबद्ध करने के बाद में हम ये कह सकते हैं कि ऐसे दृष्टिकोण के आधार पर फिर एक सिद्धांत का निर्माण किया जाता है और जब सिद्धांत का निर्माण हो जाता है तो ऐसे सिद्धांत के आधार पर राजनीति के बारे में भविष्यवाणी की जा सकती है, जैसा कि मैंने नोट भी किया है। फिर दृष्टिकोण का जो अगला चरण होता है वो क्या होगा? राजनीतिक सिद्धांत। मतलब दृष्टिकोण तय हो गया, दृष्टिकोण के आधार पर भारत की राजनीति का अध्ययन कर लिया मानवशास्त्रीय दृष्टिकोण के आधार पर, और फिर दृष्टिकोण का जो अगला चरण होता है वो सिद्धांत होता है। मैंने यहाँ नोट किया अगला चरण राजनीतिक सिद्धांत, मतलब दृष्टिकोण का जो अगला चरण वो सिद्धांत है। और जब सिद्धांत का निर्माण हो जाता है तो सिद्धांत के आधार पर राजनीति के बारे में मतलब भविष्यवाणी की जा सकती है। तो प्यारे विद्यार्थियों, यदि आप भारत की राजनीति को, भारत के संविधान को, भारत की राजनीतिक व्यवस्था को, इंडियन पॉलिटिकल सिस्टम को, भारतीय सरकार को बेहतर तरीके से समझना चाहते हैं, भारत की राजनीति के अंतःस्थल को, भारत की राजनीति को गहराई से, गंभीरता से, भारत की राजनीति की एक एक परत को यदि आप गहराई से समझना चाहते हैं तो मेरे प्यारे विद्यार्थियों ध्यान रखेंगे, मैं 9 दृष्टिकोण आपको समझाऊंगा। ये 9 के 9 दृष्टिकोण समझ जाएगा, भारतीय संविधान को समझने में आपको कतई परेशानी नहीं आएगी। जिनमें मैंने आज छठा दृष्टिकोण आपके सामने रख दिया है। प्राणों से प्यारे विद्यार्थियों, और जो बचे हुए दृष्टिकोण हैं वो भी मैं आपको समझा दूंगा, लेकिन बार बार कह रहा हूँ ये सभी दृष्टिकोण आप अच्छे से समझ जाइएगा, फिर भारत की राज व्यवस्था को, भारत के संविधान को, भारत की राजनीति को, भारत की सरकार को समझने में आपको किसी भी रूप में परेशानी नहीं आएगी। यस, तो प्राणों से प्यारे विद्यार्थियों, मुझे विश्वास है आप भारत की राजनीति के अध्ययन का मानवशास्त्रीय दृष्टिकोण बेहतर तरीके से समझ गए होंगे। Yes, okay, thank you very much, thank you very much. कुछ विद्यार्थी बोलते हैं कि सर हम जो है स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं, इसके लिए आप एक तरफ हो जाया करें, तो मैं अक्सर एक तरफ हो जाता हूं, बाकी बीच बीच में इधर उधर घूमता रहता हूं, तो आप उसमें शॉर्ट नोट्स ले सकते हैं, शॉर्ट स्क्रीन ले सकते हैं, बाकी अपने शॉर्ट नोट्स तैयार कीजिएगा इसके आधार पर, तो आप इसका शॉर्ट स्क्रीन ले सकते हैं और इसके आधार पर अपने जो है शॉर्ट नोट्स बना सकते हैं। कुछ विद्यार्थी मुझे कहते हैं कि सर आप हमें अलग से नोट्स उपलब्ध कराइएगा। बेटा मैं यहाँ पर जो यहाँ नोट कर रहा हूँ, ये नोट करने का मूल जो मेरा भावार्थ है वो यही है कि ये नोट्स ही हैं। बेटा अगर मैं आपको समझाना चाहूँ तो मुझे इनको नोट करने की आवश्यकता नहीं है, मैं वैसे ही लेक्चर के माध्यम से आपको एक एक दृष्टिकोण, पूरे संपूर्ण राजनीतिक विज्ञान का जो पाठ्यक्रम है उसको मैं आपको लेक्चर के माध्यम से, व्याख्या के माध्यम से समझा दूंगा। मुझे कोई आवश्यकता नहीं नोट करने की। लेकिन ये नोट किस लिए करता हूँ, इसलिए करता हूँ कि कुछ विद्यार्थी जब ये कहते हैं कि सर हमें नोट्स चाहिए, तो इसलिए मैं आपके लिए यहाँ पर नोट कर देता हूँ। ये नोट जो किया गया यही तो नोट्स है। मैं एक एक बात को यहाँ स्पष्ट रूप में खुलासा करता हूँ, समझाता हूँ, इसकी व्याख्या करता हूँ, विश्लेषण करता हूँ। फिर अलग से आपको भेड़ चाल चलने की क्या आवश्यकता है, आप ये सब बातें नोट कीजिएगा। ये आपके क्या हो गई, नोट्स ही हो गए बस। और समझने की बात यह है कि कोई बात समझ में नहीं आए तो मैं एक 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 शब्दावली को आपको बेहतर तरीके से समझाने का प्रयास करता हूं। तो आशा है मेरे प्राणों से प्यारे विद्यार्थी राजनीति विज्ञान को अच्छे से समझेंगे और राजनीति विज्ञान का संपूर्ण पाठ्यक्रम मैं मेरे प्राणों से प्यारे विद्यार्थियों को मेरे YouTube channel पर उपलब्ध करवाऊंगा। यह बात आपको ध्यान में रखना है। Okay, thank you very much, thank you very much.